नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं राजस्थान समाचार। चलिए राजस्थान की आज की ताज़ा खबरें जानते हैं। राजस्थान में 1 सितंबर की बारिश का इंतजार अगले 24 घंटों में खत्म होने वाला है। मौसम विभाग की माने तो 11 सितंबर से सप्ताह भर तक अच्छी बारिश होने की संभावना है और कोटा व उदयपुर संभाग में बारिश का ज्यादा असर देखने को मिलेगा, जबकि शेखावाटी क्षेत्र में इस बार बारिश से और इंतजार करना पड़ सकता है। प्रदेश में 11 सितंबर को 11 जिलों में बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है, जिसमें बांसवाड़ा, बारां, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, झालावाड़, कोटा, प्रतापगढ़, राजसमंद, सिरोही, उदयपुर और जालौर में अच्छी बारिश देखने को मिल सकती है। चलिए अगली बड़ी खबर जानते हैं। राजस्थान में नहीं बढ़ेंगे बिजली के रेट। राजस्थान में बिजली उपभोक्ताओं को बड़ी राहत मिली है। फिलहाल राज्य में बिजली की दरें बढ़ाई जाएगी, लेकिन राज्य सरकार ने बड़े उद्योगों को रात में बिजली की खपत के लिए दी जा रही छूट को आधा कर दिया है। बिजली विभाग ने टाइम ऑफ डे फॉर्मूला के तहत रात 12 बजे से सुबह 6 बजे तक विद्युत इकाई संचालित होने पर विद्युत शुल्क में 15% की छूट को घटाकर 7.5% कर दिया है और इसी छूट को देखते हुए राज्य में अब प्रति यूनिट पर 50 से 85 पैसे प्रति यूनिट की छूट मिलेगी। चलिए अगली बड़ी खबर जानते हैं। खनन की शुरुआत हो चुकी है। 5 साल बाद पंचभद्रा क्षेत्र में बजरी का अवैध खनन शुरू हो गया है, जिससे कनाना, सकराना व तिलवाड़ा क्षेत्र में 3 नाके भी लगाए गए हैं। चलिए अगली बड़ी खबर जानते हैं। कर्मचारियों में मचा हड़कंप, अप्रैल से पहले फायदा लेने वालों के वेतन से होगी वसूली। घाटे वाले कंपनियों के कर्मचारियों के वेतनमान से कटौती का फरमान जारी हो गया है। चलिए अगली बड़ी खबर जानते हैं। किसानों को जारी किए जाएंगे 30 सितंबर तक बकाया कृषि बिजली कनेक्शन। किसानों को सिंचाई कार्य में कोई परेशानी नहीं आए, इसके लिए सरकार ने पहले से ही इंतजाम शुरू कर दिए हैं। इसके तहत किसानों को सिंचाई के लिए बिजली कनेक्शन दिए जाने का काम भी शुरू किया जा रहा है। इसी क्रम में राजस्थान सरकार की ओर से कृषि बिजली कनेक्शन देने का काम जारी कर दिया है। इसके लिए राज्य सरकार की ओर से अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि वह 30 सितंबर तक किसानों को बकाया कृषि बिजली कनेक्शन जारी करे। इतना ही नहीं, यदि ट्रांसफर खराब हो जाए तो उसे निर्धारित समय में बदलने के भी निर्देश दिए हैं। चलिए अगली बड़ी खबर जानते हैं। हनुमानगढ़ जिले में लेपी वायरस से हजारों गायों की मौत हो चुकी है। जिले भर में लेपी वायरस का अपना कहर अभी भी बना हुआ है। इससे हजारों गायों की मौत भी हो चुकी है। हनुमानगढ़ जिला मुख्यालय में 20 किलोमीटर दूर गांव शंभू वाली ढाणी में अचानक बड़ी संख्या में गौवंशों की मौत की वजह से गाँव में खाली पड़ी जगह में जेसीबी से गहरा गड्ढा खोदकर गौवंशों में उसे डालकर ऊपर से मिट्टी डाली जा रही है। इसी के चलते गांव में दुर्गंध फैली हुई है। इससे ग्रामीणों का रहना खाना पीना भी बड़ी मुश्किल से हो रहा है। चलिए अगली बड़ी खबर जानते हैं। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की वर्ष 2023 के 10वीं और 12वीं मेन एग्जाम में शामिल होने वाले लाखों स्टूडेंटों के लिए जरूरी खबर है। सामान्य परीक्षा शुल्क के साथ आवेदन करने की लास्ट डेट अब 30 सितंबर कर दी गई है। एक अतिरिक्त शुल्क के साथ 15 अक्टूबर तक आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। यह जानकारी बोर्ड सचिव मेघना चौधरी ने दी है। पूर्व में सामान्य शुल्क के साथ 9 सितंबर एवं अतिरिक्त शुल्क के साथ लास्ट डेट 19 सितंबर थी। चलिए अगली बड़ी खबर जानते हैं। गवर्नमेंट कॉलेज झालावाड़ में स्नातक द्वितीय वर्ष व तृतीय वर्ष फाइनल आदि कक्षाओं में फीस जमा कराने की डेट एक बार फिर से बढ़ा दी गई है। फीस जमा कराने से वंचित रहे स्टूडेंट अब 15 सितंबर तक ई मित्र के माध्यम से ऑनलाइन फीस जमा करा सकते हैं। दोस्तों ये थी राजस्थान की आज की ताजा खबरें। ऐसी ही खबरें जानने के लिए अभी करें राजस्थान समाचार को सब्सक्राइब। और आप राजस्थान के किस जिले से इस वीडियो को देख रहे हैं, अपने जिले का नाम इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।